दोस्तों वेस्ट बंगाल में जब एमबीबीएस का बात आता है तो एक और कॉलेज का नाम आता है जी Gauri Devi institute of medical science Durgapur. इसके बारे में पूरा डिटेल में बात करेंगे कि कॉलेज का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, क्या स्कोर neet पे रहेगा तो admission मिल जाएगा, क्या बजट जाएगा फीस, क्या अदर स्टेट के कैंडिडेट भी admission ले सकते हैं, ए टू जेड बात, और admission प्रोसीजर क्या होगा, क्या आपको admission लेना उचित होगा कि नहीं, सारा डिस्कशन इस वीडियो में करेंगे। आप हमारे साथ बने रहेंगे पूरा। सबसे पहले आप इंफ्रास्ट्रक्चर सामने देख रहे हैं, ये फ्रंट बिल्डिंग है, सामने से ये यहाँ पे गौरी देवी मेंशन है। ये हाईवे पे कॉलेज है, एकदम हाईवे पर ही कॉलेज है, जो जीटी ग्रैंड ट्रंक रोड है उसी पे। ये 2016 का कॉलेज है, 2016 का। इसमें एमबीबीएस के साथ एमडीएमएस का भी होता है, मतलब आप पीजी का भी सीट इसमें अवेलेबल है। एनएमसी से तो रिकॉग्नाइज्ड ये हो ही चुका है और West Bengal university of health science Kolkata से अफिलिएटेड हो गया। अगर बात करें तो 77 एकड़ का इसका कैंपस है। अगर ओवरऑल admission प्रोसीजर की बात करें तो आपको वेस्ट बंगाल का 85% का स्टेट counselling करना पड़ेगा और वेस्ट बंगाल एक ओपन स्टेट है, ओपन स्टेट है तो किसी भी स्टेट के स्टूडेंट admission ले सकते हैं। यहाँ पे एक और बात मैं ऐड करना चाहूंगा कि अगर आप ओबीसी से हैं, एससी से हैं, एसटी से हैं, तो ओनली 107 के प्लस में स्कोर है तो आपका क्वालिफाई है 23 में और आप admission ले सकते हैं। ये इंडिया के बहुत कम स्टेट में होता है, तो अदर स्टेट के बच्चा भी admission 107 से ऊपर ले सकता है, बस कैटेगरी ये होना चाहिए। और आप मान के चलते हैं कि जनरल से है, ईडब्ल्यूएस से है, तो 137 से ऊपर होना चाहिए, 137, और आपका तब जाके admission हो जाएगा। ये हो गया एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मिनिमम, क्लियर हो रहा होगा। यहाँ पे लिखा है एक बैंक गारंटी कंपलसरी। हाँ मेरे दोस्त, आप gouridevi medical college में admission लेंगे या वेस्ट बंगाल के किसी भी कॉलेज में लोगे तो बैंक गारंटी आपको देना पड़ेगा। बैंक गारंटी एक्चुअली होता क्या है कि जितना फीस है, मान के चलते हैं लगभग 75 लाख रुपया का आपको बैंक गारंटी देना पड़ेगा फर्स्ट ईयर के फीस को हटा के। तो बैंक गारंटी क्या होता है कि 75 लाख रुपया आपको अपना पैसा व्हाइट मनी जाके बैंक में जमा करना पड़ेगा और बैंक से रिटर्न लिखवा के लाके देना पड़ेगा कि भैया मेरे पास पैसा है, हम आपको समय समय पे देते रहेंगे, और वो पैसा जाम हो जाएगा आपका, आप साढ़े पाँच साल तक नहीं निकाल सकते हैं। इसीलिए ये प्रॉब्लम होता है बनाने में, लेकिन हम लोग हेल्प करेंगे आपको बैंक गारंटी को मैनेज करने में गौरी देवी के इंस्टीट्यूट में। आप यहाँ पे देख सकते हैं। हम आते हैं 150 सीट्स इसमें, आ, सीट्स है और एनआरआई का 23 सीट्स है। एनआरआई की जरूरत नहीं पड़ेगा, अपने लोग admission मैनेजमेंट कोटा से ले सकते हैं। और इसमें स्टेट कोटा का भी सीट होता है जो बहुत कम फीस पे admission हो जाता है स्टेट कोटा के बच्चों का, लगभग साढ़े चार लाख पाँच लाख रुपया पर ईयर फीस लगता है।
है ना। और हम लोग आएंगे मैनेजमेंट कोटा, मतलब अदर स्टेट के कैंडिडेट कहाँ आएंगे, मैनेजमेंट कोटा पे, या जिसके वेस्ट बंगाल का भी बच्चा होगा जिसका कम स्कोर होगा वो मैनेजमेंट कोटा पे आएगा। एनआरआई कोटा का फीस देने की जरूरत नहीं है, लगभग डेढ़ करोड़ रुपया एनआरआई कोटा का फीस होता है। हम लोग सिर्फ मैनेजमेंट पे ही आ जाएंगे। कोर्स आपके सामने मेंशन है ड्यूरेशन का। आप कट ऑफ देख सकते हैं मेरे दोस्त, 161 720 में ये राउंड वन का कट ऑफ है। राउंड टू का और कम हो गया है, लगभग 120 प्लस 125 प्लस। तो मेरा कहने का मतलब है कि जस्ट क्वालिफाई भी है तो आपका यहाँ एडमिशन हो सकता है। रीजन बताते हैं आगे। आप फीस दे सकते हैं स्टेट कोटा का साढ़े चार नहीं पाँच लाख पचास हजार, मतलब साढ़े पाँच लाख फीस पर ईयर है ना। थोड़ा मिस्टेक हो गया, करेक्ट कर लेंगे। आप फीस देखो यहाँ पे अठारह लाख चौबीस हजार, लगभग में उन्नीस लाख रुपया पर ईयर फीस है। और ओरिजिनली ये ले लेते हैं इक्कीस लाख पचास हजार, लगभग बाईस लाख। टोटल ये लेते हैं निन्यानवे लाख रुपया फीस लगता है, प्लस हॉस्टल लगता है, प्लस बैंक गारंटी लगता है। आप हमारे एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं कि ये नेगोशिएट कितने तक हो सकता है। तो गौरी देवी में हम लोग हेल्प करेंगे। वही एक करोड़ बीस नहीं, एक करोड़ पचास नहीं, एक करोड़ बीस लाख एनआरआई वाला था, ये देने की जरूरत अपने लोगों को नहीं है। क्लियर हो रहा होगा बात को। तो ये सारे फैसिलिटीज अवेलेबल है, ऑडिटोरियम, ये लेबोरेटरी, इंफ्रा आप कॉलेज को ठीक कह सकते हो। 670 बेडेड इसका हॉस्पिटल है और पेशेंट फ्लो लगभग मान के चलो कि 700-800 के रेंज में पेशेंट फ्लो है और नियर बाई एरिया के पेशेंट्स इसमें आते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और 24/7 हॉस्पिटल इसका आप देख सकते हैं। गर्ल्स और बॉयज के लिए अलग अलग हॉस्टल है। मैं कैंपस विजिट कर रखा हूं तो मैंने देखा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पच्चीस हजार इसमें बुक्स वगैरह अवेलेबल है। आप एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज में जिम, स्विमिंग पूल, ये सभी खेलने उलने का सारा चीज़ का व्यवस्था रहेगा आपको। अगर आप ओवरऑल मेरा ओपिनियन पूछोगे तो मैं ये कहूँगा कि ये कॉलेज स्टैंडर्ड कॉलेज है, बहुत टॉप भी नहीं है बट स्टैंडर्ड है, बहुत खराब भी नहीं है। क्लियर हो रहा होगा चीज़ को। अब बात स्टैंडर्ड कॉलेज है, neet में लो स्कोर है तो आप इस कॉलेज को जरूर देखिए। और थोड़ा बजट ठीक ठाक होना चाहिए, हाई बजट होना चाहिए, ये रूल ही है। जब स्कोर कम करोगे तो पैसा बढ़ाना पड़ेगा, तब जाके काम सेट होगा। ये सच बात है, ये सच बात है। तो सच में बताया हूं आपको। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप फिर हमारे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या हमारे एक्सपर्ट से बात करके आप एडमिशन में हेल्प ले सकते हैं। होप सब अच्छे लग रहे हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, take care, see you again.